जय हिंद साथियों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे gk के महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों की, इसलिए अंत तक बने रहे और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका पहला सवाल है, जवाहरलाल नेहरू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का महासचिव कब बनाया गया? आपके ऑप्शन है अ 1921, ब 1922, स 1923, द 1924। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन 1923 में। आपका अगला सवाल है, तात्या टोपे को कब फांसी दे दी गई? आपके ऑप्शन है अ 1858, ब 1857, स 1859, द 1860। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन 1859 में। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस पुरापाषाणिक स्थल से अस्थि निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है? आपके ऑप्शन है अ सरायनाहर राय, ब कोलदेहवा, स लोहदा नाला क्षेत्र, द चकिया। आपका सही जवाब होगा लोहदा नाला क्षेत्र से। आपका अगला सवाल है, मध्यपाषाणकालीन स्थल सरायनाहर राय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? अ इलाहाबाद, ब एटा, स प्रतापगढ़, द जौनपुर। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन प्रतापगढ़ में। आपका अगला सवाल है, बेलन नदी घाटी की खुदाई किसके निर्देशन में कराई गई? आपके ऑप्शन है अ एस आर राव, ब यज्ञदत्त शर्मा, स एम जी मजूमदार, द प्रो जी आर शर्मा।
आपका सही जवाब होगा the option pro G R Sharma. आपका अगला सवाल है, चंद्रशेखर आजाद कब शहीद हुए? आपके ऑप्शन है अ 1930, ब 1931, स 1932, द 1933। आपका सही जवाब होगा ब ऑप्शन 1931 में। आपका अगला सवाल है, पुरापाषाणकालीन स्थल बेलन नदी घाटी का साक्ष्य यूपी के किस जनपद से प्राप्त हुआ है? आपके ऑप्शन है अ वाराणसी, ब लखनऊ, स इलाहाबाद, द इटावा। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन इलाहाबाद से। आपका अगला सवाल है, किसके छल के कारण तात्या टोपे को गिरफ्तार कर लिया गया? आपके ऑप्शन है अ जमींदार वर्ग, ब भोसले, स सिंधिया, द मान सिंह। आपका सही जवाब होगा द ऑप्शन मान सिंह के कारण। आपका अगला सवाल है, अजीजन बेगम का जन्म कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शन है अ लखनऊ, ब कानपुर, स वाराणसी, द आगरा। आपका सही जवाब होगा अ ऑप्शन लखनऊ में। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाणिक पुरास्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? आपके ऑप्शन है अ बेलन नदी घाटी, ब गंगा नदी घाटी, स लोहादा नाला क्षेत्र, द कोलदेहवा। आपका सही जवाब होगा द ऑप्शन कोलिडहवा से। आपका अगला सवाल है, जवाहरलाल नेहरू कब भारत के प्रधानमंत्री बने? आपके ऑप्शन है अ 1946, ब 1947, स 1948, द 1949।
आपका सही जवाब होगा ब ऑप्शन 1947 में। आपका अगला सवाल है, पंडित मोतीलाल नेहरू को कांग्रेस का अध्यक्ष कब बनाया गया? आपके ऑप्शन है अ 1917, ब 1918, स 1919, द 1920। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन 1919 में। आपका अगला सवाल है, लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई? आपके ऑप्शन है अ वाराणसी, ब लखनऊ, स मेरठ, द मुरादाबाद। आपका सही जवाब होगा अ ऑप्शन वाराणसी से। आपका अगला सवाल है, पंडित मदन मोहन मालवीय किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? आपके ऑप्शन है अ प्रथम, ब तृतीय, स द्वितीय, द सभी। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन द्वितीय में। आपका अगला सवाल है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसे पकड़ने हेतु अंग्रेजों ने एक लाख का इनाम रखा? आपके ऑप्शन है अ तात्या टोपे, ब चंद्रशेखर, स नाना साहब, द कुंवर सिंह। आपका सही जवाब होगा स ऑप्शन नाना साहब को। आपका अगला सवाल है, पंडित मदन मोहन मालवीय का जन्म कब हुआ था? आपके ऑप्शन है अ 1860, ब 1861, स अठारह सौ बासठ, द अठारह सौ तिरसठ। आपका सही जवाब होगा ब ऑप्शन 1861 में। आपका अगला सवाल है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ था? आपके ऑप्शन है अ अठारह सौ नवासी, ब अठारह सौ नब्बे, स अठारह सौ इक्यानवे, द अठारह सौ बानवे।
आपका सही जवाब होगा अ ऑप्शन अठारह सौ नवासी में। आपका अगला सवाल है, लिखित में से कौन सा नवपाषाणिक स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? आपके ऑप्शन है अ चिरांद, ब कोलदेहवा, स बुर्जहोम, द पिकलिहल। आपका सही जवाब होगा ब ऑप्शन ब ऑप्शन कोलदहवा। आपका अगला सवाल है, जवाहरलाल नेहरू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कब बनाया गया? आपके ऑप्शन है अ उन्नीस सौ अट्ठाईस, ब उन्नीस सौ उनतीस, स उन्नीस सौ तीस, द उन्नीस सौ इकतीस। आपका सही जवाब होगा ब ऑप्शन उन्नीस सौ उनतीस में। आपका अगला सवाल है, राज्य के किन जिलों से नवपाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? आपके ऑप्शन है अ इलाहाबाद, ब मिर्जापुर, स सोनभद्र, द प्रतापगढ़। आपका सही जवाब होगा इन सभी से।